हेलो फ्रेंड्स, चूहे गाड़ी के अंदर आना एक कॉमन प्रॉब्लम आजकल हो गई है। आप किसी भी सर्विस सेंटर में चले जाइए, भले हुंडई में चले जाइए, महिंद्रा में चले जाइए, होंडा में, कहीं भी आप सर्विस सेंटर में जाएंगे तो एक गाड़ी आपको ज़रूर मिल जाएगी रेड बाइट की हुई। और रेड बाइट से नुकसान किसी भी लेवल तक हो सकता है। हो सकता है कि पाँच हज़ार तक आपका नुकसान सीमित रहे या हो सकता है कि पचास हज़ार तक पहुंच जाए, क्योंकि चूहों को नहीं मालूम कि कौन सा आइटम कितना कॉस्टली है। उनको अपने दांत घिसने हैं और वो उनकी टेंडेंसी है। चूहों को हटाने के लिए हमको उनके तरीके से सोचना पड़ेगा। चूहे बिल्कुल लगभग वैसा ही काम करते हैं जैसे कि एक इंसान कर रहा होता है। और चूहों को भगा देना इतना आसान नहीं है कि हम सोचें कि या फिर हम इसका जहर रख देंगे, चूहे खा के मर जाएंगे, या फिर पिंजरे में बंद कर लेंगे, इसको कहीं और छोड़ देंगे, क्योंकि ऐसा पॉसिबल नहीं है कि आप दुनिया के सारे चूहे बंद करके किसी और प्लेनेट पे छोड़ दें, या फिर दुनिया के सारे चूहों को ख़त्म करना आपके बस की बात नहीं है। और वो अच्छी बात भी नहीं है कि हम चूहों को मारें। हमको चाहिए सिर्फ क्या कि चूहे हमारी कार को परेशान ना करें। ये देख रहे हैं, ये इसका केबिन फिल्टर है कार का, और ये चूहे एंटर करके आए हैं इंजन पे से ट्रैवल करके यहाँ तक। और यहाँ आने के बाद इतनी सारी बीट है इनकी, तो सोचिए कितने दिनों से यहाँ रह रहे हैं, कब किस चीज़ को काट दें नहीं कह सकते। और आगे इंजन वे में इन्होंने राइट बाइट किया हुआ भी है, वो भी अभी आपको दिखाऊंगा। लेकिन सबसे पहले हमको समझ लेना ज़रूरी है कि चूहों को दूर रखने के लिए आपको क्या करना होगा। स्मेल, महक और जहर, ये सारी चीज़ें चूहों को रोक नहीं पाएंगी। क्या होता है कि एक चीज़ का इरिटेशन लेवल होता है, जो स्मेल होती है चूहों को इरिटेट तो करती है, लेकिन एक टाइम तक। फॉर एग्जांपल, आप कहीं रहते हैं और किसी नाले की जगह है, और नाले की जगह से जब आप गुजरते हैं तो आपको बहुत बदबू आती है, आपको लगता है यार मैं यहाँ नहीं रह सकता। लेकिन आप देखेंगे वहीं पास में एक बस्ती है और वो लोग वहाँ रह रहे हैं, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि वो लोग यूज टू हो गए। इसी तरह चूहे भी यूज टू हो जाते हैं। एक टाइम को उनको लगेगा, थोड़ी सी स्मेल लगेगी, लेकिन बाद में फिर वो आना शुरू कर देंगे। तो वो इसका परमानेंट सोल्यूशन नहीं हुआ। परमानेंट सोल्यूशन क्या होगा? परमानेंट सोल्यूशन ये होगा कि चूहों को हर लेवल तक इरिटेट किया जाए। पहली बात, चूहे को हमको ये समझना होगा आपकी गाड़ी के अंदर आ क्यों रहा है। उस चूहे के आपकी कार में एंटर करने के सिर्फ दो रीज़न हैं। एक पहला रीज़न है उसकी भूख मिटाना, कुछ खाने का आइटम आपकी कार के अंदर होगा तो वो आएगा। सेकंड जो रीज़न होता है वो सारे चूहों के लिए कॉमन होता है, क्योंकि उनको अपने दांतों को घिसना ज़रूरी होता है। नेचर है, अगर वो नहीं घिसेंगे तो परेशान हो जाएंगे, तो उनको दांत कहीं ना कहीं घिसने ही है। और हमको क्या चाहिए कि चूहे ये ना करें, यहाँ ना रहें, तो चूहों को इरिटेट करना है उनके हिसाब से उस लेवल का जिस लेवल के चूहे शरारती हैं। चूहे कुछ ऐसे होते हैं जो देख भी नहीं पाते, कुछ चूहे कुछ ऐसे होते हैं जो सुन नहीं पाते। तो हर चूहे को अलग लेवल का इरिटेशन देना होगा और इसके लिए परफेक्ट सोल्यूशन अल्ट्रासाउंड फ्रीक्वेंसी। चूहे को इरिटेट करने के लिए ये एक फ्रीक्वेंसी डेवलप की गई है और मैंने जो आज एक डिवाइस लिया है वो डिवाइस है ये कारकेट।
कारकेट एक एआरआई अप्रूव्ड डिवाइस है। इसको जो automobile research association of India है उसने इसको अप्रूव किया है, टेस्ट किया है कि ये किसी भी तरह से हार्मफुल नहीं है आपकी कार के लिए और ना ही हार्मफुल है एक ह्यूमन के लिए और ना ही आपके पेट्स के लिए। इसके साथ में एक मिलता है यूज़र मैनुअल जो वन ईयर की वारंटी इस प्रोडक्ट के साथ है। प्रोडक्ट थोड़ा सा कॉस्टली ज़रूर है, ये मैं पहले बता दूं, थोड़ा सा कॉस्टली है, लेकिन हाँ ये एक बेस्ट सोल्यूशन है चूहों को दूर रखने के लिए, आपकी कार से ज़्यादा कॉस्टली नहीं है। कि इन्होंने चूहों के ऊपर काफ़ी रिसर्च की है उसको दूर रखने के लिए। फर्स्ट जनरेशन इन्होंने लॉन्च किया लॉन्च किया था 2015 में, सेकंड जनरेशन लॉन्च किया फिर उन्होंने 2018 में। अब उसको भी इम्प्रूव करके डायरेक्टली ये लोग आए फोर्थ जनरेशन में। फोर्थ जनरेशन में अल्ट्रासाउंड फ्रिक्वेंसी के साथ साथ ब्लू और ग्रीन ये दो लाइट्स हैं चूहों को इरिटेट करने के लिए। तो एक तो इरिटेट करना हुआ उनको फ्रिक्वेंसी से, कानों से, जो वो सुन पाएंगे। कुछ चूहे बहरे होते हैं, नहीं सुन पाते, उनको इरिटेट करेगी ये फ्लैश लाइट डिवाइस है। ये जिगजैग पैटर्न के साथ है, यानी कि जो फ्रिक्वेंसी है वो चेंज होके आती रहेगी। इस तरह से ये अपने पैटर्न्स को चेंज करता रहता है। लाखों पैटर्न्स हैं इसमें कि उस पैटर्न के लेवल के बाद चूहा वहाँ रुकना नहीं चाहेगा और वहाँ से चला जाएगा। ये ज़रूरी नहीं कि सिर्फ आप इस पर ही डिपेंड रहेंगे। आपको करना क्या है, इंजन बे पे भी दिखाता हूँ मैं। ये जो गाड़ी है, गाड़ी होंडा जैज़, और इस गाड़ी में मैं करने वाला हूँ इस डिवाइस को इंस्टॉल। क्यों करने वाला हूँ? क्योंकि शुरुआत कर दी चूहों ने इसमें अपना काम करने की। ये जो O2 सेंसर यहाँ लगा हुआ है, ये जो सेंसर लगा हुआ है ये O2 सेंसर है, रेड बाइट यहाँ स्टार्ट हुआ है। लेकिन अब अगर चूहा इसको अपना काम पूरा करने के लिए आता है और इससे ज़्यादा बाइट करता है तो आप समझ लीजिए जो डिवाइस की कीमत है इससे दो गुना तीन गुना भी आपके साथ लग सकती है। कुछ नहीं कह सकते कि क्या होगा। तो उसको दूर रखने के लिए यहाँ पे मैं इस डिवाइस का यूज़ करूँगा और ये डिवाइस को इंस्टॉल करूँगा मैं कुछ यहाँ पे। इंस्टॉल करना बहुत ईजी है, केबल टाई या स्क्रू जैसा भी चाहे माउंट कर सकते हैं, बस इसका मुंह इंसुलेटर के ऊपर नहीं हो सकता। अगर कहीं इंसुलेशन है आपके बोनट पे तो उसका मुंह ऊपर मत कीजिए। बाकी ऐसे वैसे कहीं भी आप करेंगे तो ये इसकी साउंड मैच होके चारों तरफ इस एरिए को प्रोटेक्ट करेगी, राइट। और एक चीज़, ये आप चीज़ ध्यान से समझ लीजिए, अब जब ये काम करेगा इस एरिया में तो इस एरिया में चूहा इरिटेट होगा। अब वो भागने की कोशिश करेगा, भागने की जब वो कोशिश करेगा तो वो कहीं भी जा सकता है। और चूहा केबिन में कहाँ से एंटर करता है, ऑलरेडी इस पर वीडियो बनाई हुई मैंने, और उसका सोल्यूशन भी आपको कर लेना चाहिए, क्योंकि मैंने बताया था आपको हर लेवल तक चूहे को दूर रखने के जितने उपाय हैं सारे आपको करने पड़ेंगे। तो मैंने क्या किया है यहाँ पे, ये जो एंटर एंटर का प्लेस है जहाँ से चूहे एंटर करते हैं, यहाँ पे एक मैंने जाली इंस्टॉल की हुई है और ये स्क्रैप की जाली यूज़ की है, एक फ़िल्टर की जाली यूज़ की है। कैसे लगाई है उसको भी देख सकते हैं आप, डिस्क्रिप्शन में उसके वीडियो का मैंने ऑलरेडी लिंक दिया हुआ है, वहाँ जाके देख सकते हैं।
अभी आपको दिखा देता हूँ इजी इंस्टॉलेशन। इंस्टॉलेशन करना सबसे ज़्यादा आसान है, मैंने खुद किया है इसको। और किया क्या है, देखिए स्क्रू का ऑप्शन था इसमें, केबल टाई का ऑप्शन था, तो मैंने केबल टाई से इसको यहाँ माउंट कर दिया अच्छे से। नेगेटिव टर्मिनल यहाँ कनेक्ट कर दिया, पॉजिटिव यहाँ कनेक्ट कर दिया। रेड वायर जो है पॉजिटिव में और ब्लैक वायर नेगेटिव में। रेडी। यहाँ पे सेफ्टी के लिए एक फ्यूज़ भी दिया रहता है। इन केस अगर कुछ शॉर्ट सर्किट वगैरह होता है तो उस केस में ये फ्यूज़ आपका पहले ख़त्म हो जाएगा, यानी जल जाएगा। तो अभी मैंने क्या किया, फ्यूज़ को निकाला हुआ है। फ्यूज़ जैसे ही लगाऊंगा तो आप देखेंगे ये डिवाइस हो जाएगा activate. Blue strobe, green strobe के साथ साथ इसकी फ्रिक्वेंसी आप सुन पाएंगे। देखा आपने, जैसे ही मैंने फ्यूज़ इंस्टॉल किया और यहाँ पे स्ट्रोब्स आने लगे। ये देखेंगे ब्लू और ग्रीन, शायद कैमरे में कैप्चर हो रहा होगा। ये देखिए, ये स्ट्रोब्स आने लगे। और ये जो स्ट्रोब्स हैं ये चूहे को डराते हैं और इसके पैटर्न हमेशा चेंज होते रहते हैं, कभी एक पैटर्न में कभी दूसरे पैटर्न में। और इसी तरह से इसकी जो अल्ट्रासाउंड फ्रीक्वेंसी है वो भी चेंज होती रहती है। एक्स्ट्रा वायर इसके बहुत ज़्यादा है, चाहे तो आप पूरे इंजन वे में कहीं भी इंस्टॉल कर सकते हैं, आपको वायरिंग कम नहीं होगी। चूहे के कान और चूहे के आंख दोनों इरिटेशन लेवल के हाई पे हैं, तो अब वो चूहा यहाँ रुकेगा नहीं।
आपके यहाँ के चूहे कैसे, किस लेवल के हैं, तो उस लेवल की सेफ्टी आपको करनी पड़ेगी। अल्ट्रासाउंड फ्रिक्वेंसी आपने दे दी, लाइट आपने दे दी, खाने का सामान अंदर नहीं रखेंगे, केबिन में एंटर करने की जगह जो उसको लॉक कर देना है आपको, और गाड़ी का लोकेशन जो है चेंज करते रहेंगे। अगर ये सारी चीज़ें आपने की तो डेफिनेटली आपकी गाड़ी रेड वाइट से तो सेफ हो पाएगी। और इन केस अगर आपके इस डिवाइस में कोई भी फॉल्ट आता है, कुछ भी आता है एक साल के अंदर, तो आप इस डिवाइस को चेंज कर सकते हैं, रिप्लेस कर सकते हैं। पानी पड़े या फिर टेम्परेचर हो 120 डिग्री तक, इसको ऐसा कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सबसे बेस्ट चीज़ तो ये है कि मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है, ये इंडिया में ही बनता है। कुछ भी आपको प्रॉब्लम होती है तो डिस्क्रिप्शन में उनके नंबर्स वगैरह डिटेल दे दूंगा, आप डायरेक्ट उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। सारा customer support भी वो लोग करते हैं। इस वीडियो में दी हुई इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.